हाय फ्रेंड, आज वीडियो हम बात करने वाले हैं ECC international T10 group A का आज का जो लास्ट मैच होने वाला है वो खेले जाने वाला है SPA vs CZE के बीच में शुरू होगा। मैच का टाइम रहने वाला है आज रात 12 बजे मैच शुरू होगा। वेदर की बात करें तो मौसम यहाँ पर बिल्कुल साफ रहने वाला है। वेन्यू की बात करें तो सेम ग्राउंड पर मैच है। पिच रिपोर्ट की बात करें तो आर्टिफिशियल विकेट है। एवरेज स्कोर 130 से 150 के बीच में रहने वाला है। वेन्यू रिकॉर्ड देख लेते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हो टोटल ना आठ मैच कंप्लीट हो चुके हैं। तीन मैच जीते बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने, पांच मैच में चेज हुआ, यानी ना जो सेकंड बैटिंग करती है ना टीम उसे ज़्यादा हेल्प यहाँ पर मिलने वाली है। तो यहाँ पर हम सबसे पहले बात कर लेते हैं SPA की टीम की। तो टीम की बात करने से पहले अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को जरूर से जाकर सब्सक्राइब कर लेना है और बेल आइकन को ऑन ताकि हमारे वीडियो के नोट्स आपको हमेशा सबसे पहले मिल सके। और टेलीग्राम चैनल से जुड़ना आपके लिए काफ़ी जरूरी रहता है क्योंकि वहाँ पर ही आपको आफ्टर टॉस फाइनल टीम और playing 11 मिलने वाली है। टेलीग्राम चैनल का लिंक एक तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, दूसरा जब आप कमेंट करते हो ना वहाँ पर ऊपर ही ऊपर आपको पिन के ऊपर मिल जाएगा। तो जैसे हमारे अकाउंट पे क्लिक करोगे आप टेलीग्राम चैनल पहुंच जाओगे, ज्वाइन सब पर क्लिक करके टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना है। टेलीग्राम पर ज्वाइन होना काफ़ी ज़रूरी है क्योंकि ना पिछली लीग हुई थी ना हमने काफ़ी अल्ट्रा क्लीनशिप की थी और लास्ट मैच में आपने देखा काफ़ी मैच में हमने अच्छी विनिंग की थी। अगर आपको अच्छी विनिंग कर लेना तो आपको ज़रूर से जाके टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना है क्योंकि वहाँ पर ही आपको फाइनल टीम मिलेगी। तो यहाँ पर हम बात कर लेते हैं SPA की टीम की। लास्ट तीन मैच खेल के आ रही है ये टीम और तीनों मैच ना यहाँ पर विन किए हैं, यानी काफ़ी सॉलिड टीम है। लास्ट मैच में ओपनिंग की थी महमूद बाबर ने और डेनियल डॉयल ने। बाबर की बात करें तो काफ़ी अच्छा इनका रिकॉर्ड रहा है, बासठ not out एक विकेट, नौ बैटिंग उनतीस एक विकेट। सिर्फ एक मैच में नौ बैटिंग रहे थे, बाकी फर्स्ट और लास्ट मैच में दोनों मैचों में ना कंफर्म दो दो ओवर डाले थे और बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों से हेल्प पहुंचाई थी। t10 के पचपन मैच खेले हैं, नौ सौ इक्यावन रन है, बयालीस का बयालीस विकेट है, अठहत्तर ओवर डाल के दो हज़ार तेईस में तीन मैच खेले थे, पचास रन है, एक विकेट है। अच्छा स्कोर है इनका, मौका जरूर आपको अपनी टीम में देना चाहिए। डेनियल की बात कर लेते हैं, उनसठ नौ बैटिंग और अड़सठ not out zero wicket. देख सकते हो पहले दोनों मैचों में ना मौका मिला था, बट बैटिंग में देख सकते हो पहले मैच में उनसठ रन के अच्छी पारी करते थे, दूसरे में नौ बैटिंग रहे थे, बट लास्ट मैच में ना एक ओवर डाला था, विकेट लेस रहे हैं, बट बैटिंग से अच्छे पॉइंट दे दिए थे। ये आपके लिए बेस्ट पिक रहने वाला है। t10 के अट्ठाईस मैच में दो सात सौ उनहत्तर रन है, पैंतालीस का एवरेज है, जीरो विकेट है, यानी बॉलिंग काफ़ी कम करने वाले हैं। दो हज़ार तेईस में सात मैच में दो सौ अट्ठाईस रन है, सत्तावन का एवरेज है। बाबर खान की बात कर लेते हैं, तीनों मैचों में ना काफ़ी अच्छा स्कोर नहीं रहा, फ्लॉप रहे हैं। t10 के पैंतालीस मैच में बारह सौ रन है, चार विकेट है। यासिर अली की तरफ आ जाते हैं, छः जीरो विकेट, जीरो विकेट और चौवालीस not out. देख सकते हो पहले दो मैचों में फ्लॉप रहे थे, बाकी लास्ट मैच में ना चौवालीस not out के अच्छी ये पारी खेले थे। t10 के चौरासी मैच में इक्कीस सौ चौरानवे रन है, सैंतालीस विकेट है। दो हज़ार बाईस में इकतीस मैच खेले थे, आठ सौ चौंतीस रन है, बीस विकेट है।
महमूद एहसान की बात कर लेते हैं, सात अड़तीस नोट आउट और नौ बैटिंग, देख सकते हो सिर्फ एक मैच में अड़तीस नोट आउट के अच्छी पारी खेले थे, लास्ट मैच में नौ बैटिंग रहे थे। t10 के एक सौ एक मैच खेले हैं, बाईस सौ सोलह रन है, तीन विकेट है। दो हज़ार तेईस में सात मैच खेले थे, सत्तासी रन है, यानी देख सकते हो काफ़ी कमज़ोर इनका स्कोर रहा था। हमजा सलीम की बात कर लेते हैं, बारह एक विकेट, चौदह नोट आउट, जीरो विकेट और जीरो विकेट। पहले मैच में ना अच्छी बैटिंग भी की थी और साथ में एक विकेट निकाला था। लास्ट दोनों मैचों में फ्लॉप रहे हैं। t10 के बानवे मैच खेले हैं, दो हज़ार पाँच रन है, पैंसठ विकेट हैं। दो हज़ार बाईस में चौंतीस मैच खेले थे, सात सौ छियालीस रन बनाए थे, तेईस विकेट निकाले थे। एडम एलजार की बात कर लेते हैं, देख सकते हो यहाँ पर नो बैटिंग और नो बैटिंग दोनों मैचों में मौका मिला था, दोनों में फर्स्ट और लास्ट में ना नो बैटिंग रहे थे। t10 के तेईस मैच में चार सौ अड़तीस रन है, छत्तीस का एवरेज है। रवि पांचाल की तरफ आ जाते हैं, सिर्फ लास्ट मैच में ही मौका मिला था, नो बैटिंग रहे हैं। t10 के इकतीस मैच खेले हैं, दो सौ उनसठ रन है, तेरह विकेट है। दो हज़ार बाईस में नौ मैच खेले थे, एक सौ छियासठ रन बनाए थे, तीन विकेट निकाले थे। रबीउल खान की बात कर लेते हैं, सिर्फ लास्ट दो ही मैच में मौका मिला था, दो दो डाले थे और एक एक विकेट इन्होंने निकाला था, यानी बॉलिंग काफ़ी वेस्ट होने वाली है इनकी। t10 के बीस मैच में तीन सौ उन्नीस रन है, पाँच विकेट हैं, बट बत्तीस ओवर डाल के यहाँ पर काफ़ी कमज़ोर स्कोर था, बट लास्ट दोनों मैचों में अच्छा करके गया है तो मौका दे सकते हो। दो हज़ार बाईस में दो मैच में ना चार ओवर डाल के एक विकेट इन्होंने निकाला था। आतिफ महमूद की बात कर लेते हैं, तीन विकेट, दो विकेट और एक विकेट, हर मैच में दो दो कंफर्म डाले थे और अच्छे विकेट इन्होंने निकाले थे। आ, आपके लिए बेस्ट पिक रहने वाला है। t10 के संतानवे मैच खेले हैं, एक सौ साठ रन है, बानवे विकेट है, एक सौ चौंसठ ओवर डाल के। दो हज़ार तेईस में सात मैच खेले थे, छः विकेट निकाले थे। आमिर हमजा की तरफ आ जाते हैं, तीन विकेट और जीरो विकेट। फर्स्ट मैच में तीन विकेट निकाले थे, लास्ट मैच में सिर्फ एक ही ओवर डाला था और जीरो विकेट है। t10 के अट्ठाईस मैच में एक सौ अंठानवे रन है, तेईस विकेट है, सैंतालीस ओवर डाल के। दो हज़ार बाईस में तेरह मैच खेले थे, एक सौ छत्तीस रन है, बारह का एवरेज है, आठ विकेट है, चौबीस ओवर डाल के। यहाँ से बेंच में से बात कर लेते हैं क्योंकि ज़्यादा प्लेयर नहीं है, सिर्फ तीन ही प्लेयर हैं, तो देख लेते हैं स्टेट्स। ओवैसी अहमद आ जाता है तो यहाँ पर नो बैटिंग और चौदह रन की पारी खेला है। t10 के एक सौ दो रन है, इक्कीस से इकतीस रन है, पाँच विकेट है। दो हज़ार तेईस में तेरह मैच खेले थे, दो सौ दस रन है, उन्नीस का एवरेज है। लोन वंस की बात कर लेते हैं, सिर्फ एक ही मैच में मौका मिला था, दो ओवर डाल के चार विकेट इन्होंने निकाले थे। t10 के तीस मैच में चार सौ अंठानवे रन है, तेईस विकेट है, सैंतालीस ओवर डाल के। दो हज़ार तेईस में बारह मैच खेले थे, एक सौ सड़सठ रन है, आठ विकेट है। हसन अली की तरफ आ जाते हैं, दो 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 ओवर कन्फर्म डाले थे, दो ही मैच में मौका मिला था और एक एक विकेट इन्होंने निकाला था। यानी लोन बंस खेलता है ना तो ये आपके लिए बेस्ट पिक रहेगा क्योंकि इनकी बॉलिंग काफ़ी बेस्ट होने वाली है। सिर्फ दो ही ओवर डाले थे, चार विकेट निकाले थे। हसन अली ने भी दो मैच में मौका मिला था और दोनों विकेट निकाले थे। अगर खेलेगा मौका दे सकते हो। स्टार्टिंग ओवर डालने आ सकते हैं एम, एम बाबर और यहाँ से एम ए हमजा और एम आतिफ। डेथ के उड़ाने आ जाएंगे एम बाबर, एम आतिफ और आर खान। जो डेथ में बॉलिंग करेगा ना वो हमेशा आपके लिए इंपॉर्टेंट रहने वाला है क्योंकि विकेट के पॉइंट आपको अच्छे ये दे जाएंगे।
दूसरी टीम CZE की बात कर लेते हैं। लास्ट तीन मैचों में मौका मिला था और तीनों मैचों में ना ये हार के आ रही है टीम, यानी काफ़ी कमज़ोर टीम है। लास्ट मैच में ना ओपनिंग की थी सावन डेविस ने, साजी भुइया ने। डेविस की बात करें तो इकतीस, चौदह और चौंसठ ज़ीरो विकेट। लास्ट मैच में एक और डाला था, विकेट निकाल लेस लेस रहा है, बट बैटिंग से अच्छे पॉइंट दिए थे। यानी ये अगर बैटिंग तो काफ़ी अच्छी कर ही लेता है, अगर बॉलिंग करेगा ना तो प्लस पॉइंट बन जाएगा, क्योंकि ना दो हज़ार तेईस में ना चौवालीस मैच खेले थे t10 के, सात सौ चौरासी रन है, बट सत्रह ही ओवर डाले थे, तीन विकेट निकाले थे। यहाँ पर बट आपको मौका जरूर देना है क्योंकि इनकी बैटिंग भी काफ़ी अच्छी रहने वाले हैं। साजी भुइया की बात कर लेते हैं, जीरो विकेट, ग्यारह जीरो विकेट और छः जीरो विकेट, तीनों मैचों में बॉलिंग की थी, कन्फर्म दो दो ओवर डाले थे, बट यहाँ पर विकेट लेस जा रहे हैं। बंदा काफ़ी अच्छा है, इनकी बैटिंग भी काफ़ी सॉलिड है, बॉलिंग भी अच्छी है, बट फ्लॉप जा रहा है, तो बट मौका दे सकते हो। चौंसठ मैच में दो सौ निन्यानवे रन है, तेईस का एवरेज, इक्यावन विकेट, एक सौ दस ओवर डाल के। दो हज़ार तेईस में तैंतीस मैच खेले थे, पाँच सौ पैंतालीस रन है, छब्बीस विकेट है, चौवन ओवर डाल के। अरुण अशोकन की तरफ आ जाते हैं, सैंतीस not out, बाईस जीरो विकेट और बाईस रन। देख सकते हो तीनों मैचों में काफ़ी अच्छा स्कोर है। सिर्फ एक मैच में बॉलिंग की थी, एक ओवर डाला था, विकेट लेस रहा है। t10 के उनहत्तर मैच में एक हज़ार सत्तर रन है, सत्रह विकेट हैं। दो हज़ार तेईस में उनतीस मैच खेले थे, तीन सौ उनतीस रन है, सात विकेट हैं। साहिल ग्रोवर की बात कर लेते हैं, अट्ठारह छः छः, तीनों मैचों में ना काफ़ी अच्छा रिकॉर्ड तो नहीं रहा। t10 के छप्पन मैच में आठ सौ बयालीस रन है, पाँच विकेट है। दो हज़ार तेईस में उन्नीस मैच खेले थे, जीरो विकेट हैं। ऋतिक तोमर की तरफ आ जाते हैं, दो विकेट, बाईस, एक विकेट और सात रन। देख सकते हो दोनों मैचों में काफ़ी अच्छी इन्होंने बॉलिंग की थी, बट फिर भी ना लास्ट मैच में इन्हें बॉलिंग नहीं मिली। देख सकते हो सिर्फ सात रन की ये पारी खेला है, बट अगर बॉलिंग मिलेगी तो काफ़ी अच्छा हो सकता है। अच्छा प्लेयर है, बॉलिंग बैटिंग दोनों अच्छी है। t10 के अड़सठ मैच में एक हज़ार पैंतीस रन है, चौवालीस विकेट हैं। दो हज़ार तेईस में बत्तीस मैच में तीन सौ पाँच रन है, चौबीस विकेट हैं। मोर्टिन वंडर की बात कर लेते हैं, सिर्फ लास्ट मैच में ही मौका मिला था इन्हें, एडी लास्ट मैच में हुआ था, जीरो रन बना के गया है। रियाज अफरीदी की बात कर लेते हैं, जीरो विकेट, जीरो विकेट और एक विकेट। पहले दो मैचों में विकेट ले रहा है, बट लास्ट मैच में ना दो ओवर डाल के इन्होंने एक विकेट निकाला है। t10 के चौवालीस मैच में तीन सौ अट्ठावन रन है, बाईस विकेट हैं। दो हज़ार तेईस में तैंतीस मैच खेला था, उन्नीस विकेट हैं। देवेंद्र सिंह की बात कर लेते हैं, सोलह एक नौ बैटिंग। t10 के चौवन मैच में सात सौ इक्यावन रन है, पाँच विकेट हैं। दो हज़ार तेईस में बाईस मैच में चार सौ पचपन है, तीस का एवरेज है। नीरज त्यागी की तरफ बात कर लेते हैं, सिर्फ लास्ट मैच में मौका मिला था, नो बैटिंग रहा था, ना तो बैटिंग मिली ना बॉलिंग मिली। t10 के तिरपन मैच खेल के आ रहे हैं, इक्यानवे रन है, उनतीस विकेट है, पंचानवे ओवर डाल के, यानी बैटिंग इनकी फ्लॉप है, बट अगर बॉलिंग करेंगे तो प्लस पॉइंट बन सकता है। दो हज़ार तेईस में टी ट्वेंटी t10 के ना सॉरी बीस मैच खेले हैं, चौदह विकेट निकाले थे, चौंतीस ओवर डाल के। वेंकटेश की बात कर लेते हैं, नो बैटिंग, चार विकेट और एक विकेट, ये आपके लिए बेस्ट पिक रहेगा। पहले मैच में तो नो बैटिंग रहा था, बट लास्ट के मैच में दोनों में दो दो ओवर डाले थे। पहले मैच में चार विकेट निकाले थे, लास्ट मैच में एक विकेट निकाला था। t10 के अड़तीस मैच खेले हैं, एक सौ छियासी रन है, तेईस का एवरेज एक इक्कीस विकेट है। दो हज़ार तेईस में उन्नीस मैच खेले थे, ग्यारह विकेट निकाले थे, उन्नीस ओवर डाल के। समीरा मधुरंगा की बात कर लेते हैं, दो विकेट, एक विकेट और एक विकेट, तीनों मैचों में कन्फर्म दो दो ओवर डाले थे और अच्छे विकेट इन्होंने निकाले थे। t10 के सत्तावन मैचों में बयालीस रन है, तियालीस विकेट हैं, अंठानवे ओवर डाल के।
दो हज़ार तेईस में बीस मैच खेले थे, सत्रह विकेट निकाले थे। बेंच में से बात कर लेते हैं, जैसे यहाँ से वैसा आ जाता है तो सिर्फ दो ही मैच में मौका मिला था इन्हें, नौ बैटिंग और एक रन बना के गए हैं। t10 के तिरपन मैच में सात सौ छत्तीस रन है, एक विकेट है। सत्यजीत सेन गुप्ता की बात कर लेते हैं, दो मैच में मौका मिला था, दोनों में बॉलिंग की थी बट विकेट लेस जा रहा है। t10 के चौहत्तर मैच में आठ सौ इकसठ रन है, साठ विकेट हैं। दो हज़ार तेईस में चौबीस मैच खेला था, दो सौ नब्बे रन बनाए थे, उन्नीस विकेट हैं इनके। यहाँ से आ जाते हैं कुशल मेंडन की बात कर लेते हैं, अभी तक इन्हें मौका मिला नहीं है। t10 के बयालीस मैच खेले हैं, दो सौ तीस रन है, आठ विकेट हैं। दो हज़ार तेईस में बारह मैच खेले थे, चार विकेट हैं। यहाँ से आ जाए शिवा गनम की बात कर लेते हैं, t10 के उन्नीस मैच में अठहत्तर रन है, तेरह का एवरेज है। दो हज़ार तेईस में आठ मैच खेले थे, बारह रन है, यानी ये बिल्कुल फ्लॉप है, अगर खेलेगा तब भी मैं इसे ड्रॉप करूंगा। स्टार्टिंग में डालने आ जाएंगे एस बुयान, एस मधुरंगा और यहाँ से वी मधुर श्याम। डेथ के डालने आ जाएंगे, यहाँ से देख सकते हो S Bhuiyan, R Afridi, S Maduranga. जो डेथ में बॉलिंग करेगा ना वो हमेशा आपके लिए इंपॉर्टेंट रहने वाला है, क्योंकि विकेट के पॉइंट आपको अच्छे ये दे जाएंगे। तो यहाँ पर वीडियो का एनालिसिस वाला पार्ट चुका है कंप्लीट। चलते हैं अपनी डेमो टीम की तरफ। डेमो टीम की तरफ जाने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को जरूर से जाकर सब्सक्राइब कर लेना है और टेलीग्राम चैनल को जरूर से जाकर ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि वहाँ पर आपको अपडेट और फाइनल टीम और playing 11 मिलने वाले हैं। टेलीग्राम चैनल का लिंक एक तो आपके इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, दूसरा जहाँ पर आप कमेंट करोगे ना वहाँ पर ऊपर ही ऊपर आपको पिन के ऊपर मिल जाएगा। तो जैसे हमारे अकाउंट पर क्लिक करोगे आप टेलीग्राम चैनल पहुँच जाओगे, वहाँ ज्वाइन हो सब पर क्लिक करके आपको टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना है। तो हम चलते हैं अपने डेमो टीम की तरफ। डेमो टीम यहाँ पर अपने विकेट कीपर सेक्शन से करने वाला हूँ एम एहसान को, यहाँ बैटिंग सेक्शन से ए डिवाइज को, डी डोयल को और यहाँ पर ऑलराउंडर सेक्शन से करने वाला हूँ एच सलीम को, एस बुयान को, एल बर्न्स को, एम बाबर को, आर तोमर को। बॉलिंग सेक्शन से एम अफरीदी को, एस मधुरंगा को और यहाँ पर करने वाला हूँ वी मधुर श्याम को। कैप्टन करने वाला हूँ एम बाबर को, वाइस कैप्टन करने वाला हूँ एल बर्न्स को। बट ये मेरी फाइनल टीम नहीं है, ये सिर्फ मेरी डेमो टीम है। फाइनल टीम में बार बार बोल रहा हूँ कि आपको टेलीग्राम चैनल पर ही देखने को मिलेगी। अच्छी अर्निंग करनी है तो आपको ज़रूर से जाके टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना है। अगर वीडियो थोड़ा भी अच्छा लगा हो ना तो वीडियो को लाइक और एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर से कर देना है फ्रेंड। धन्यवाद हमारी वीडियो देखने के लिए।